प्रभु ने मुसा से कहा, इस्राइलियों को आदेश दो कि वे प्रत्येक चर्म रोगी को और प्रत्येक व्यक्ति को जो स्राव से पीड़त हैं, अथवा जो शव का स्पर्ष करने के कारण अपवित्र हो गया है, शिवर से बाहर कर दें। ऐसे लोगों को चाहे पुरुष हो या स्तृयां बाहर कर दो, उन्हें शिवर से बाहर कर दो जिससे शिवर अपवित्र ना हो जाए, जिसमें मैं तुम लोगों के बीच नवास करता हूँ। इस्राइलियों ने ऐसा ही किया और उन्हें शिवर से बाहर कर दिया प्रभु ने मुसा को जैसा आदेश दिया था इस्राइलियों ने वैसा ही किया प्रभु ने मुसा से कहा इस्राइलियों से कहो कि यदि कोई पुरुष यस्त्री किसी के साथ अन्याय करता है और इस प्रकार इश्वर के साथ विश्वास घात करता है तो वो दोशी है वो अपना पाप स्विकार करे और अपने द्वारा की गई हानी की पूरी शतिपूर्ती करे और उसमें पांचवा हिस्सा जोड़ कर उस व्यक्ति को दे जिसके साथ उसने अन्याय किया यदि उस व्यक्ति का कोई निकट संबंदी न हो जिसे शतिपूर्ती का द्रव्य दिया जा सके तो वो द्रव्य प्रभु का है और वो याजग को शतिपूर्ती यग्य के मेले के साथ दे दिया जाए जो चड़ावे इसराइली याजग के पास ले आते हैं उन सब का एक भाग याजग का होगा हर एक का चड़ावा चड़ाने वाले का है किन्तु वो याजग को जो देता है वो याजग का होगा प्रभू ने मुसा से कहा इसराइलियों से कहू कि यदि किसी पुरुष की पत्नी पत्थ ब्रश्ट होकर उसके साथ विश्वाजगात करते हुए पर पुरुष के साथ प्रसंग करे और उसके पती को इसकी जानकारी ना हो क्योंकि दोश लगाने वाले साक्षी के अभाव के कारण उसका व्यबचार छिपा रह गया और यदि पती को इश्या के कारण अपनी पत्नी पर संदे हो गया और वो पत्थ ब्रश्ट हो अथवा यदि वो इश्या के कारण अपनी पत्नी पर संदे करे और वो निर्दोश हो तो वो अपनी पत्नी को याजक के पास ले आए और उसके लिए चड़ावे के रूप में दो सेर जो का मैदा भी ले आए वो उस चड़ावे पर ना तो तेल डाले और ना लोबान ही रखे क्योंकि वो इश्या की अन्न बली पाप का स्मरण दिलाने वाला चड़ावा है याजक स्त्री को प्रभू के सामने उपस्थित करने के लिए ले आए वो मिट्टी की एक पात्र में आशिश का जल भरे और तंबू के फर्ष की थोड़ी से धूल जल में डाल दे इसके बाद याजक उस स्त्री को प्रभू के सामने खड़ा करे उसके सिर के बाल खोल दे और उसके हाथ में पाप का स्मरण दिलाने वाला चड़ावा इश्या की अन बली रख दे और अपने हाथ में कड़वा शाप लाने वाला जल लिये रहे तब याजक स्त्री को शपत खिलाते हुए उससे कहे यदि तुम्हारे साथ किसी पर पुरुष का प्रसंग नहीं हुआ यदि तुम पती के रहते पत ब्रश्ट और अपवित्र नहीं हुई हो तो ये शाप लाने वाला कड़वा जल तुम्हारी कोई हानी नहीं करे परंतु यदि तुम पती के रहते हुए पत ब्रश्ट और अपवित्र हो गई हो क्योंकि पर पुरुष का तुम्हारे साथ प्रसंग हुआ है अब याजक ये कहते हुए स्त्री को अभिशाप की शपत खिलाए तो प्रभू तुम्हारा नाम अपने लोगों में ग्रिना स्पद और अभिशपत बना दे वो तुम्हारी जांगे दुलाए और तुम्हारा पेट फुलादे ये शाप लाने वाला जल तुम्हारे अंदर जाकर तुम्हारा पेट फुलाए और तुम्हारी जांगे दुलादे इस पर स्त्री कहे ऐसा ही हुँ इसके बाद याजक एक कागस पर अभिशाप के ये शब्द लिख कर उन्हें कडवे जल से धुए और वो अभिशाप लाने वाला कडवा जल स्त्री को पिलाए जिससे वो जल उसके शरीर में जाकर अलसही पीडा उत्पन करे तब याजक इश्या की अन्न बली स्त्री के हाथ से ले ले और वेदी के पास जाकर उसे हिला हिला कर प्रभू को अर्पित करे वो उसमें से समूची अन्न बली के प्रतीक के रूप में मुठी भर लेकर उसे वेदी पर जलाए इसके बाद वो स्त्री को वो जल पिला दे तो वो शाप लाने वाला जल जो याजक उसे पिलाता है उसमें असहय पीडा उत्पन करेगा स्त्री का पेट फूल जाएगा उसकी जांगे धुल जाएंगी और उसका नाम उसके लोगों में अभिशप्थ हो जाएगा यदि उस्त्री ने अपराद नहीं किया और उसका आचरन निर्दोश रहा तब उसे कुछ नहीं होगा और वो गर्वधारन कर सकेगी ये ईश्या की विधी है जब कोई स्त्री पत ब्रश्ट और पती के रहते अपवित्र हो जाती है अथवा यदि पती के मन में ईश्या उत्पन हो जाती है क्योंकि वो अपनी पत्नी पर संदेख करता है वो उसे प्रभू के सामने उपस्तित करेगा और याजक उसके साथ वही करेगा जो यहां लिखा है पुरुष को अपराद नहीं लगता पर स्त्री अपने अपराद का फल भोगेगी